नाजरीन जिला बांडी पूर हमें आज हाजनोर अजस में प्रिंस्पल सेकरेटरी डाक्टर अजगर हुसें सामून ने डिगरी कालेजिस की बाजिवत तूर संगे बुन्या डाली इस मौके पर जिला तरीक एती केमिशनर बांडी पूरा शाबा जामत मिर्चा, एसे आर बांडी पूरा रिया जामत बेग, डिगरी कालेज बांडी पूरा के प्रिंस्पल हकीम गुला मुस्तफा और वाइस प्रिंस्पल डाक्टर कौंसर परवीन के अलावर दिगर कई आला अफिसरान मौजूद थे, वजर ए अजसर हाजन के लोगों की ये देरी नमांग थी, कि उनके यहां डिगरी कालेज का क्याम अमल में लाए जाए, और आज की इस तक्रिब में लोगों की बारी तादाद ने भी हिसा लिया, और यह से सरकार का शुक्र आदा किया कि उन्हों तीस, पैंटिस बरस यहां लगना चाहे था, बदकस्वित से नहीं लग सका है आज तक, अलहमदोला, जो भी देराय दुरस्तायत की बात में कारूंगा, तो आज हम रियासित, जमो कश्मिर जो इस वक तन गवर्नर सुरूल चल रहा है, गवर्नर निजाम ऐसे में बहुत उनको भी मुवार्ग बात देना चाहूंगा, या आम लोगों को भी मुवार्ग बात देना चाहूंगा. और उस हर फरद और उस आफिस का, जनूने हमें इस सिट्रिकल में साथ दिया, जो कि आई शर्मन देताबी. इस मौके पर अपनी तक्रीर में प्रेंस्पल सेक्रेटरी डाक्टर अजगर हुसें सामून ने लोगों से मुखातिव होकर कहा, कि पहले मरहले में साड़े सत्रा करोड रुप्यों की लागत से काल्जों के लिए तीन मंजला बुनियादी रांच्चा तामीर कराया जाएगा. डाक्टर अजगर हुसें सामून ने कहा कि गवर्नर इंतिजामिया आला तालिम के हसूल को आसान बनाने के लिए दूर दराज और दी इलाकों में डिगरी कालिजिस का कायम अमल में ला रही है. और हाली में सरदी तेसिल गुरिज के एक दूर दराजिला के तुलेल में भी एक डिगरी कालिजिस का कायम अमल में लाया गया. उनका कहना था कि इन कालिजिसों में जल्द ही कामकाज़ भी शुरू किया जाएगा. और ये कि इन से अजस और हाजन के हजारों तल्बावत तल्बात मुस्तफीद होंगे. डाक्टर अजगर हुसें सामों ने लोगों से मकातिब होकर का कि उनके तमाम मसाइल तरजिही बन्यादों पर हल के जाएंगे.